हर्याना के जीन्द में महिला पुलिस कर्मियों के द्वारा एक सीनियर IPS अफसर पर लगाए गए यो नुत्पीडन के आरोपों को लेकर जाँच लगातार जारी है लेकिन जीन्द में कोई भी पुलिस अधिकारी इस पूरे मामले पर बोलने को त्यार नहीं है यहां तक कि जिस IPS अफसर के लावा एक DSP और एक महिला SHO का नाम इस पूरे मामले में सामने आ रहा है उन्होंने भी चुपिसाद रखी है हम इस वक्त SP आफिस जीन्द में मौझूद हैं जहां पर कोई भी अधिकारी इस पूरे मामले पर बोलने को त्यार नहीं है हलाकि इस मामले में जिस महिला DSP और महिला SHO का नाम सामने आ रहा है वो सीधे तोर पर कह रहे हैं कि मामले की जाँच जारी है और जाँच पूरी होने के बाद ही वो इस पूरे मामले पर कुछ भी कह सकते हैं हलाकि ये जो महिला पुलिस कर्मिय जिन्होंने कतित तोर पर चिठी में आरोप लगाए है और चिठी को वाइरल किया गया है वो अब तक सामने नहीं आई है एक और चिठी भी सामने आई है उसमें इन महिला कर्मियों ने आरोप लगाया है कि जिन 19 महिला पुलिस कर्मियों को लेकर कोई भी पुश्टी नहीं हुई है कि महिला पुलिस कर्मी कौन है और अगर इन लोगों ने आरोप लगाए है तो यह अब तक खुल कर सामने क्यों नहीं आ रही क्योंकि अब यह पूरा मामला सीमो की जानकारी में आ चुका है सीनियर जो पुलिस अधिकारी है वो इस पूरे मामले को देख रहे हैं मामले की जान जारी है तो ऐसे में इन महिला पुलिस कर्मी का सामने आना जरूरी है लेकिन अब तक यह महिला पुलिस कर्मी सामने नहीं आई है सिर्फ कतित तोर पर काई आखिरकार क्या है जीन्द से कैमरामेंट बीर सिंग के साथ मोहितमलोत्रा टीवी नाइन भारत वर्ष